दोस्तों irctc की बात करें तो स्टॉक के अंदर हमने काफ़ी बड़ी गिरावट देखी और इस गिरावट के पीछे वजह है सरकार का OFS लाना और ये लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आया और प्राइस पहले से ऑलरेडी नीचे रखी गई थी और इस वजह से देखें तो स्टॉक में तो और गिरावट हो गई। अब OFS प्राइस से भी स्टॉक नीचे चला गया है। क्या ऐसे में इस गिरावट का फायदा उठा के हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर irctc के स्टॉक से हमें निकल जाना चाहिए? वैसे अगर आप देखें तो irctc का बिजनेस तो बहुत ही शानदार है क्योंकि ये मोनोपोली बिजनेस कंपनी करती है और इसके प्रॉफिट में काफ़ी ज़बरदस्त उछाल भी देखने को मिल रहा है। लेकिन इसके बीच में जब गवर्नमेंट की तरफ से डिसीजन लिए जाते हैं उसके बाद में स्टॉक की पिटाई हो जाती है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। OFS के बाद सरकार मर्जर की भी प्लानिंग कर रही है। आने वाले समय में irctc का मर्जर भी हो सकता है। तो ये मर्जर किस में होगा, इसकी क्या संभावना होगी, कौन सी कंपनियां हैं जो इसमें मर्जर होने वाली है, क्या irctc में दूसरी कंपनियां मर्जर होगी या फिर दूसरी कंपनियों में irctc का मर्जर होगा, इन सारी बातों को इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। और क्या इस समय में irctc में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। irctc का वही यही स्टॉक है जिसने स्प्लिट के पहले बहुत बड़ी दौड़ लगाई थी। एक तरह से ये मल्टी बैगर साबित हुआ लोगों के लिए, लगातार दौड़ रहा था और आप देख सकते हो कि बहुत ही शानदार तेजी के बाद अब स्टॉक के अंदर पिछले एक साल से थकावट है और स्टॉक बिल्कुल नीचे की तरफ है और काफ़ी ज़्यादा फेयर वैल्यू पे भी मिल रहा है। तो क्या इसमें दाव लगाना चाहिए, क्या है आगे की संभावना, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो फ्राइडे को बीएसई सेंसेक्स 61,337 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहां पे हमने 461 पॉइंट की गिरावट देखी है। 0.75% गिरा हमारा बीएसई सेंसेक्स। तो इसका भी असर देखने को मिला क्योंकि बाजार में गिरावट थी। एफआई बाजार में बिकवाली कर रहे हैं, पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से उनकी बिकवाली तेज हो चुकी है और इसी वजह से देखें तो IT हमें यहाँ पे irctc में भी गिरावट देखने को मिली है। अब यहाँ पे देख सकते हो इसकी शुरुआत जो हुई ट्रेडिंग की वो सुबह 681 पर हुई, यानी गिरावट के साथ में हुई क्योंकि थर्सडे की क्लोजिंग 689 के आसपास थी और गिरावट के साथ में लगभग आठ रुपये नीचे स्टॉक खुला और जो लो बना वो 668 का है और हाई तो आप देख सकते हो 682 का, यानी जहां पे शुरुआत हुई थी वहीं पर है और काफ़ी ज़्यादा उसमें गिरावट देखने को मिली। अंत में क्लोजिंग 671 पर रही जहाँ पे 2.48% की गिरावट हुई, यानी लगभग ढाई परसेंट गिरा। तो आप देख सकते हो कि गिरावट तो हुई है और अब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फेयर वैल्यू पे स्टॉक आ चुका है, एंट्री यहाँ पे आराम से की जा सकती है। पिछले एक साल के हिसाब से स्टॉक की बात करें तो 19% डिस्काउंट में स्टॉक मिल रहा है। 832 के आसपास प्राइस थी इसकी 17 दिसंबर 2021 को। लेकिन सिक्स मंथ के हिसाब से देखें तो फिलहाल स्टॉक के अंदर हमें कम से कम 13% की तेजी देखने को मिली है क्योंकि स्टॉक 594 तक चला गया था 17 जून को। तो यहाँ पे छः महीने के हिसाब से फिलहाल अभी कुछ पॉजिटिव संभावना बनी हुई है। लेकिन वन मंथ के हिसाब से स्टॉक में फिर से 7.50% की गिरावट हो गई है, 726 के आसपास था 17 नवंबर को। अब फाइव डेज की भी बात करें तो इस स्टॉक में हमने 5.52% की गिरावट देखी है। तो कुल मिला के करेक्शन हो चुका है और अब यहाँ पे बढ़ने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका 557 52 वीक का लो है, 918 इसका 52 वीक हाई है, ऊपर के लेवल से बहुत नीचे मिल रहा है, यानी इसमें अब तेजी से ऊपर बढ़ने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है।
अब आप देख सकते हो कि सरकार ने OFS लाया और ये 1.87 टाइम्स सब्सक्राइब हो चुका है, यानी आप देख सकते हो कि अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। तो यहाँ पे फ्राइडे की बात करें तो 74.74 मिलियन शेयर्स का यहाँ पे बिड लगी है, यानी 5082 करोड़ शेयर की, यानी 1.87 टाइम्स ज़्यादा है जो एफ एस की OFS की साइज थी। यानी यहाँ OFS के लिए 2720 करोड़ शेयर की बिड मांगी गई थी, लेकिन उसके सामने 5082 करोड़ की बिड लगी है, तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। फिलहाल सरकार 2 करोड़ इक्विटी शेयर की बिक्री कर रही है, यानी 2.5% की अपनी हिस्सेदारी बेच रहे हैं और इसकी डिमांड और बढ़ी तो आगे 2 करोड़ इक्विटी शेयर और बेचे जाएंगे, यानी 5% की हिस्सेदारी पूरी घटाई जा सकती है। और आप देख सकते हो कि जहां पे 680 की OFS की प्राइस रखी गई थी उससे भी नीचे स्टॉक आ गया है। अभी फिलहाल आप देख सकते हो उसे 8-9 रुपये नीचे आपको मिल रहा है। सबसे बड़ी बात है कि जब OFS का ऐलान किया गया था उस समय 732 के आसपास प्राइस थी और सरकार ने डिस्काउंट में इसकी अनाउंसमेंट की प्राइस और उसके बाद में देखे तो ये नीचे आता हुआ दिखाई दिया। इस OFS में 25% जो हिस्सा है वो म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनी के लिए आरक्षित किया गया है और 10% का जो हिस्सा वो रिटेल निवेशकों के लिए अलग से रखा गया है। तो यहाँ पे सरकार ने OFS तो लाया है। अब यहाँ पे सरकार की एक और बड़ी मंशा सामने निकल के आ रही है, जो लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है, सरकार अब मर्जर प्लान पर विचार कर रही है। यानी सरकार ने ये पहले ही डिसाइड कर लिया था और ये जो प्रोसेस है ये सितंबर 2021 में स्टार्ट हो गया था कि आने वाले समय में जो रेलवे के कंपनियां हैं उनको मर्जर किया जाएगा। एक तरह के बिजनेस को देख के उन कंपनियों को मर्जर कर लिया जाएगा, यानी जिनका बिजनेस एक जैसा है ऐसी कंपनियों की जो संख्या को कम किया जाएगा मर्जर करके। तो ये रेलवे ने पहले से ही प्लान बनाया था, अब इसको आगे बढ़ाने की तरफ शुरुआत हो चुकी है। तो ये जो लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है कि आने वाले समय में रेलवे की 2-3 कंपनियों का मर्जर होने की संभावना बन रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पीएसयू कंपनियां हैं इनके बिजनेस के हिसाब से इनको मर्जर की संभावना बन रही है। तो यहाँ पे जो रिपोर्ट निकल के आ रही है उसके हिसाब से देखें तो रेलटेल, irctc और centre for railway information system यानी सीआरआईएस का यहाँ पे मर्जर हो सकता है। ये तीन कंपनियों का मर्जर की संभावना बन रही है और अगर ये मर्जर होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि irctc के साथ में इनका मर्जर होने की संभावना बनेगी। देखें तो इन तीनों के बिजनेस आपस में मेल खाते हैं। जैसे कि यहाँ पे रेलटेल की बात करें तो रेलटेल टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है ऑप्टिकल फाइबर केबल नेटवर्क के माध्यम से, और रेलवे है वो यहाँ पे देख सकते हो कि रेलवे कैटरिंग और टूरिज्म का बिजनेस करती है, इसके अलावा इंटरनेट टिकट का बिजनेस करती है। और दूसरी तरफ अगर आप सीआरआईएस की बात करें तो ये ऑटोनोमस सोसाइटी है जो सॉफ्टवेयर डेवलप करती है जिसके माध्यम से पैसेंजर के लिए टिकट बुकिंग होती है। और आप ये देख सकते हो कि और फ्लाइट इनवॉइसिंग होती है, पैसेंजर ट्रेन की ऑपरेशन की सारी जानकारी इनके सॉफ्टवेयर के माध्यम से मिलती है। तो ये तीनों के बिजनेस आपस में जुड़े हुए हैं, क्योंकि आप समझ सकते हो कि रेलवे टिकट बुक करती है तो यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर का जो चार्ज है इनको देना पड़ता है irctc को, सीआरआईएस को। अगर ये मर्जर हो जाता है तो इनके खर्च में काफ़ी कटौती हो सकती है। तीनों का कारोबार एक जैसा है और तीनों का मर्जर होने के बाद में यहाँ पे एक तरह से देखें तो बिजनेस की साइज भी बढ़ेगी और डिसीजन मेकिंग प्रोसेस बहुत आसान हो जाता है। यानी एक तरह से बहुत सारे अलग अलग जो डिसीजन लेने होते हैं उसमें जल्द से जल्द कार्रवाई हो सकती है। तो ये कुल मिला के जो मर्जर का प्लान है ये फायदेमंद सौदा हो सकता है irctc के लिए।
इस बजट में इसके बारे में अनाउंसमेंट हो सकता है, मर्जर के ऊपर इसकी बातें हो सकती है। तो ये तीन कंपनियों का मर्जर की संभावना फिर से निकल के आ रही है। तो एक तरह से ये एक पॉजिटिव बात होने वाली है, उसके बाद में इसकी प्राइस बढ़ने की भी संभावना बन सकती है। सबसे बड़ी बात है कि irctc फिलहाल बहुत सारे टूर ऑर्गेनाइज करते हैं जिनमें इनको काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिवेन्यू मिल रहा है। इसके अलावा एयरवेज के लिए या फिर रेलवेज के लिए काफ़ी ज़्यादा होटल की बुकिंग वगैरह भी इनका कामकाज अब तेज़ी से बढ़ रहा है और लगातार बहुत सारे टूर ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं। ऐसे में देखें तो ये जो बिजनेस है ये काफ़ी मजबूत लग रहा है। आने वाले समय कंपनी अपनी खुद की ऑनलाइन पेमेंट सुविधा भी शुरू करने जा रही है, तो ये जो बिजनेस है ये अभी तेज़ी से बढ़ेगा। तो ऐसे में OFS तो आना था, आ चुका है। ऐसे में इस गिरावट का फायदा उठा के आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अगर आप इनके रिवेन्यू को देखोगे तो आपको बहुत ही शानदार आंकड़े दिखाई देंगे। 2018 में जहाँ पे इनका रेवेन्यू 1466 करोड़ रुपीज़ के आसपास था, जो 2020 में बढ़ के 2275 करोड़ तक पहुंच गया। लेकिन 2021 में इसमें बहुत बड़ी गिरावट हुई और उसके पीछे वजह है कोविड। कोविड की वजह से सारी ट्रेनें बंद हो गई थी। ऐसे में इनका कैटरिंग का बिजनेस भी बंद था, तो रिवेन्यू गिर के 783 करोड़ रुपये तक आ गया था। लेकिन 2022 में फिर से एक बड़ा उछाल आया और रिवेन्यू सीधा बढ़ के 1879 करोड़ तक पहुंच गया, जो 2019 के मुकाबले काफ़ी अच्छा है। तो आप समझ सकते हो कि रिवेन्यू फिर से बढ़ना शुरू हो गया है। और प्रॉफिट की बात करें तो उसमें तो एक बहुत बड़ा उछाल देखने को मिल रहा है। 2018 में जहाँ पे इनका 219 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था, वो 2020 में बढ़ के 528 करोड़ के आसपास पहुंच गया, यानी दुगुना हुआ। लेकिन 2021 में प्रॉफिट गिर गया कोविड की वजह से, 189 करोड़ के आसपास प्रॉफिट रह गया था। लेकिन 2022 की बात करें तो बहुत ही शानदार बढ़ोतरी हुई है इनके प्रॉफिट में, यानी सीधा प्रॉफिट 663 करोड़ तक पहुंच गया है। 2018 के बाद सबसे शानदार प्रॉफिट। तो ये आप समझ सकते हो जिस तरह से इनका प्रॉफिट बढ़ा, उसे एक बात समझ में आ सकती है कि अब यहाँ पे ये रॉकेट बनने को स्टॉक तैयार है, जल्दी इसके अंदर एक बड़ी तेजी आएगी। तो इस गिरावट का आपको फायदा उठा लेना चाहिए और इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मुझे लगता है रेलटेल और irctc का जो बाद में मर्जर की संभावना बनी, उसके बाद ये स्टॉक फिर से तेजी के साथ आगे जा सकता है। यहाँ पे पिछले एक साल के हिसाब से देखें तो भी रिवेन्यू में अच्छी खासी बढ़ोतरी है। सितंबर 2021 में जहाँ पे 405 करोड़ के आसपास रिवेन्यू था, वो सितंबर 2022 में बढ़ के 806 करोड़ हो गया, यानी दुगुना हुआ है पिछले एक साल में। प्रॉफिट को देखें तो सितंबर 2021 में जहाँ पे 159 करोड़ के आसपास था, वो सितंबर 2022 में 226 करोड़ के आसपास पहुंच गया था। तो काफ़ी शानदार लग रहा है। तो फिलहाल भले ही OFS की वजह से स्टॉक की प्राइस नीचे आई हो, लेकिन यहाँ पे इसका विजन बिल्कुल क्लियर है। कंपनी मोनोपोली बिजनेस करती है और आने वाले समय में इसमें बहुत सारी पॉजिटिव संभावना और बनेगी। लगातार बिजनेस बढ़ रहा है और इसीलिए आपको लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ये स्टॉक आने वाले इसमें आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.